दोस्तों जय हिंद, एक बार फिर से एक्सेल के सीरीज़ में आपका स्वागत है। और आज मैं एक प्रॉब्लम आपके सामने लेकर आके आया हूं जो कुछ लोगों ने डिमांड किया था कि कैसे होगा, marksheet में कैसे बनाया जाएगा। प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम आप देख सकते हैं। प्रॉब्लम है कि यदि स्टूडेंट पास है, पहला कंडीशन तो ये कि पास है, तो marksheet में निम्नलिखित फार्मूला बनाइए। कैसे बनेगा? स्टूडेंट का परसेंटेज अगर 80 से 85 से 100 के बीच में है तो एक्सीलेंट, 70 से अगर 85 के बीच में है तो वेरी गुड, अगर 55 से 70 के बीच में है तो गुड, और 33 से 55 के बीच में है तो वर्क हार्ड, और 33 से कम है तो ट्राई अगेन। ये चीज़ें कैसे दर्शाएंगे अब एक्सेल में, आइए उसको देखते हैं। तो पहले हम करते हैं 85 से लेकर के 100 के बीच में। अभी यहाँ क्या है ना, पहले फेल पास निकालना पड़ेगा, वो मैं एक नॉर्मल तरीका मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले देखिए मैं आपको ये बता चुका हूँ कि परसेंटेज कैसे निकालते हैं। टोटल को हम नंबर ऑफ सब्जेक्ट से डिवाइड कर देंगे, और ये टोटल कैसे निकालते हैं, सम करके B3 से लेकर के और यहाँ तक F3 तक ये निकल आया है। अब यहाँ फेल पास निकालते हैं, इक्वल टू, अंत तक देखिएगा आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और ये हमारा B3 से है, B3 is less than 33, comma C3 is less than 33, comma D3 is less than 33, comma E3 is less than 33, comma F3 is less than 33। अगर ऐसा है तो फेल, नहीं तो पास। ये आ गया। अब एक मैं यहाँ फेल कर देता हूँ, ये देखिए फेल हो गया। तो इस तरीके से आ गई है ये। अब यहाँ पर निकालते हैं रिमार्क हम। पहला कंडीशन है 85 से 100 के बीच में, is equal to if. बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, लेकिन अब कुछ लोगों की डिमांड थी तो मैंने सोचा कि बता दिया जाए। बहुत सिंपल है। इफ़ का मैं सीरीज ही बता रहा हूँ इस समय। इफ़ का सीरीज मेरा चल रहा है, काफ़ी दिन से चल रहा है। इफ़, अब परसेंटेज हमारा किस में है, H3 में है, लेकिन उससे पहले हमको ये I3 देखना है कि अगर I3 पास हो तो ऐसा हो। If I3 is equal to pass, अगर पास है तो आगे चेक होगा, अदरवाइज चेक नहीं होगा। देखिए कैसे होगा। अब परसेंटेज लेते हैं, फिर देखते हैं if H3, ठीक है। अब ये क्या है, दो कंडीशन है, दो कंडीशन मतलब ये हो गया 85 से 100, तो कैसे करेंगे इसको, 85 से 100 कैसे करेंगे, एंड लगाएंगे यहाँ पर, एंड ब्रैकेट में H3 is greater than equal to 85 and, अब ये एंड शुरू में लग गया है, and H3 is less than 100। अगर ऐसा है तो क्या है वो है एक्सीलेंट, एक्सीलेंट हो गया। फिर इफ, फिर एंड। अब दूसरा वाला कितना है, दूसरा वाला है, देखिए क्वेश्चन में दूसरा वाला है आपका 70 से 85 के बीच में, तो वेरी गुड है। फिर H3 is greater than equal to 70 and H3 is less than 85, जहाँ से पहला ख़त्म हुआ था पहला शुरू हुआ था ये शुरू ख़त्म हो जाएगा। अगर ऐसा है तो क्या हो जाए, वेरी गुड, कॉमा फिर इफ अगला वाला क्या है, अगला वाला है कि 55 से 70 तो गुड, और 33 से 55, दो कंडीशन आपका बाकी है। H3 is greater than equal to आपका 55 हो जाएगा। ये आप इसमें देख सकते हैं 50 से ज़्यादा और 70 के बीच में हो 55, and H3 is less than 70 ये हो जाएगा। अगर ऐसा हो तो गुड। और फिर 55 से नीचे आते हैं हम लोग, फिर if and H3 is greater than equal to 33 and H3 is less than 55, अगर ऐसा हो तो क्या हो जाए, तो हो जाए वर्क हार्ड। कठिन परिश्रम कीजिए भाइयों, क्योंकि कम है इसमें आपका नंबर। <clears throat> फिर if H3 is less than 33, अगर 33 से नीचे है तो फेल। अब देखिए कहाँ पे ब्रैकेट ज़्यादा लग गया, ये आपका हो गया H3, यहाँ पे एंड लगेगा, एंड नहीं लगाया था मैंने। दो कंडीशन तो एंड तो लगाना मस्ट है, अगर एक कंडीशन तो एंड नहीं लगेगा, दो कंडीशन तो एंड लगना ही लगना है भाइयों। ये देखिए फॉल्स आ गया, फॉल्स क्यों आया है, इसको हम लोग नीचे तक ड्रैग करते हैं। कुछ एक दो कंडीशन गलत हो रही है उसको फिर से देख लेते हैं। वर्क हार्ड इसमें आ रहा है और कहाँ गलत हो रहा है, H3 is greater than 70, ये शुरू में बिल्कुल से ऊपर चलते हैं हम लोग। यहाँ पर अगर I3 पास है तो फिर नीचे चेक करेंगे H3 is greater than 85, फिर H3 is less than 100 तो एक्सीलेंट है। फिर if H3 is greater than 70 and H3 is less than 85 तो वेरी गुड है। फिर if and करके चलेंगे हम लोग, एंड में 55 से 70 के बीच में है तो गुड, और फिर H3 is greater than 33 and H3 less than 55 work hard, फिर if H3 is less than तो फेल। ठीक है, तो इसमें आना चाहिए। प्रॉब्लम कहाँ से आ रही, गुड तक आ रहा है, यानी हमारा जो ये फेल वाले कंडीशन में है इसको फेल नहीं दिखा करके वो इसको हम बाहर कर देते हैं। ठीक है ना, यहाँ पर हम इसको बंद कर देते हैं, सारे कंडीशन को चेक करते हुए इसको बंद कर देते हैं, केवल एक ब्रैकेट यहाँ पर बाहर छोड़ते हैं। ये चीज़ अब भी फॉल्स आ रहा है दोस्तों, थोड़ा सा ब्रैकेट का कहीं खेल गड़बड़ हो रहा है, मैं आपको सॉल्व करके दिखा रहा हूँ। पास है तो इतनी सारी चीज़ें होंगी, अदरवाइज़ इसको हम सीधे फेल ही लिख देते हैं, इसको करने की ज़रूरत ही नहीं है। सीधे यहाँ से हम लास्ट में जा कर के फेल लिख देते हैं। ये हमारा ये होगा कॉमा, ये नहीं है तो फेल, देखिए आ गया। अब इसको हम ड्रैग करेंगे, ये आ गया। तो इस तरीके से हमारा ये फेल हो गया, गुड हो गया, वर्क हार्ड हो गया, गुड हो गया। अब इसको थोड़ा सा मैं बदल के देखता हूँ। 99 वेरी गुड आ गया, 99 वेरी गुड आ गया। अभी इसको हम और ऊपर लेके जाते हैं, एक्सीलेंट में आ गया क्योंकि 90 से ऊपर चला गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये आपका आंसर आ गया है ग्रेडिंग का। और ये ग्रेडिंग सिस्टम काफ़ी तरीके से लोग स्कूल में लगाते हैं, लेकिन अगर इसको आप फेल करते हैं तो यहाँ पे फेल दिखाएगा, जहाँ भी आप फेल कर देंगे फेल दिखाएगा, क्योंकि 33 से नीचे चला गया। इसको 32 मैंने कर दिया, इसको भी 32 मैंने कर दिया, फेल ही हो गया तो फेल ही रहेगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, अगर फेल है तो फेल है, कोई डिवीज़न का कोई कॉन्सेप्ट नहीं, कोई इसमें परसेंटेज का अलग से कॉन्सेप्ट नहीं। पहले फेल पास चेक करेंगे, उसके बाद रिमार्क निकालेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आप देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, और भी बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए।